हेलो फ्रेंड्स, मैं शाहिद सलीम एक बार फिर से Jupiter Classes में आपका स्वागत करता हूं। और आज का हमारा जो टॉपिक है वह है टाइप्स और ब्रांचेस ऑफ इकोनॉमिक्स। यूं तो इकोनॉमिक्स की काफ़ी सारी ब्रांचेस हैं या टाइप्स हैं, जैसे micro economics, macro economics, developmental economics, mathematical economics या मनी एंड बैंकिंग। लेकिन जनरली इसकी दो ही ब्रांचेस मानी जाती हैं, वो है माइक्रो इकोनॉमिक्स और मैक्रो इकोनॉमिक्स। आज हम इनको डिटेल में पढ़ने जा रहे हैं, सो वीडियो के लास्ट तक बने रहिए और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और इसके अलावा अगर आप अब तक आपने हमारा एंड्रॉयड एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं किया है तो उसको भी डाउनलोड कीजिए, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इसके अलावा गाइस, हमारी इन वीडियोस का सोर्स जो है वो H L Ahuja, M L Jhingan और एम एल सेठ है, और मैं इन बुक्स को स्टडी कर कर ही आपको पढ़ा रहा हूं। लेकिन मैं आपको इन बुक्स की स्टडी बिल्कुल भी सजेस्ट नहीं करूंगा, क्योंकि ये बहुत बड़ी बुक्स हैं, बहुत लेंथी हैं और आपके पास इतना टाइम नहीं है कि आप इन इन बुक्स को थॉरोली पढ़ो। सो गाइज, आपको हम पर भरोसा रखना पड़ेगा और हम आपको जो कुछ भी पढ़ाएंगे वो टू द पॉइंट पढ़ाएंगे और आपको एग्जाम में काफ़ी मदद मिलेगी। और यूं यूं समझ लीजिए कि 10 मार्क्स आपकी जेब में है। So guys, let's start. So guys, micro economics दो टर्म से बना है, माइक्रो एंड इकोनॉमिक्स। अब इकोनॉमिक्स के बारे में तो आप जानते ही हैं, तो हम हमारा फोकस थोड़ा माइक्रो पे रहेगा। तो ये जो टर्म माइक्रो है वो एक लैटिन वर्ड माइक्रोज से निकला है, लैटिन वर्ड माइक्रोज से, जिसके मानी है स्मॉल, विच मींस स्मॉल। तो अब हम थोड़ा सा इसको डिफाइन करते हैं कि मैक्रो माइक्रो इकोनॉमिक्स है क्या। माइक्रो इकोनॉमिक्स इकोनॉमिक्स का वो फील्ड है या फिर इकोनॉमिक्स की वो ब्रांच है जिसमें हम इंडिविजुअल इकोनॉमिक यूनिट्स के बारे में स्टडी करते हैं या इंडिविजुअल इकोनॉमिक यूनिट्स के बिहेवियर को स्टडी करते हैं कि वो किस तरीके से बिहेव करते हैं, किस तरीके से ऑपरेट करते हैं, या फिर उनकी इकोनॉमिक एक्टिविटीज एक्टिविटीज किस मोटिव से होती हैं। ठीक है, फॉर एग्जांपल कंज्यूमर, प्रोड्यूसर, ये हमारे primary micro individual economic units हैं। Consumer and behaviour are the primary micro individual economic units. ठीक है, अब जब हम एक कंज्यूमर के बारे में स्टडी करते हैं, एक कंज्यूमर के बिहेवियर के बारे में स्टडी करते हैं, तो हम क्या कर रहे होते हैं, we are operating at micro level in the economy. When we study about the behaviour of a consumer, we are operating at the micro level. And what we study about the consumer behaviour, we study that कि एक कंज्यूमर की जो गिवन गिवन इनकम है, गिवन इनकम है, वो उसे किस तरीके से खर्च करता है, किन गुड्स एंड सर्विसेज में अलोकेट करता है, क्यों करता है, किस तरीके से करता है, किस वजह से करता है, इन तमाम तरह के सवालों का जवाब देने के लिए हम माइक्रो इकोनॉमिक्स का इस्तेमाल करते हैं। ये रही कंज्यूमर की बात, ठीक है। उसके अलावा एक और कंज्यूमर सॉरी एक और इंडिविजुअल इकोनॉमिक यूनिट जो माइक्रो लेवल पे बहुत ही ज्यादा अहमियत रखता है वो है प्रोड्यूसर, ठीक है। प्रोड्यूसर क्या करता है, प्रोड्यूसर का फंक्शन क्या है एक इकोनॉमी में? प्रोड्यूसर का ये फंक्शन रहता है कि वो वो इन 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 चार मींस ऑफ प्रोडक्शन का इस्तेमाल करे और गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस करे। तो जब हम एक प्रोड्यूसर के बिहेवियर को स्टडी कर रहे होते हैं तो हमारा फोकस ये रहता है कि एक प्रोड्यूसर एक प्रोड्यूसर जो है वो किन मींस ऑफ प्रोडक्शन का इस्तेमाल कर रहा है, किस वजह से कर रहा है, किस तरीके से कर रहा है। तो वो मींस ऑफ प्रोडक्शन का वो वो अगर वो अगर पर्टिकुलर मींस ऑफ प्रोडक्शन का इस्तेमाल कर रहा है तो क्यों कर रहा है? वो इसलिए कर रहा है कि भैया उसकी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन जो है वो कम से कम रही। यानी एक प्रोड्यूसर का हमेशा हमेशा क्या रहता है, उसकी हमेशा यही कोशिश रहती है कि वो कम से कम खर्चे में एक चीज को प्रोड्यूस करे ताकि वो उससे ज्यादा से ज्यादा मुनाफा कमा सके। अरे भैया एक दुकानदार बैठा हुआ है दुकान पर, वो क्या करता है, चीजें बेचता है। क्यों बेचता है? सो दैट वो मुनाफा कमाए, पैसे कमाए, है ना। तो एक प्रोड्यूसर जब कोई चीज प्रोड्यूस करता है तो उसका मोटिव भी यही रहता है कि वो उसे कम से कम पैसों में, कम से कम खर्चे में प्रोड्यूस करे और उसे ज्यादा से ज्यादा मुनाफा हो। तो जब हम एक जब हम जब हम ये स्टडी करते हैं कि एक कंज्यूमर एक कंज्यूमर अपनी इनकम को क्यों क्यों खर्च कर रहा है, किन गुड्स एंड सर्विसेज पे खर्च कर रहा है, किस तरीके से खर्च कर रहा है, किस वजह से खर्च कर रहा है, या एक प्रोड्यूसर ने पर्टिकुलर मीन्स ऑफ प्रोडक्शन क्यों एम्प्लॉय किए हुए हैं, वो किस तरीके से उन्हें एम्प्लॉय कर रहा है, क्यों एम्प्लॉय कर रहा है, उन्हें उसने पर्टिकुलर मीन्स ऑफ प्रोडक्शन क्यों एम्प्लॉय किए हुए हैं, जब हम इन जब हम इन तमाम तरीकों के सवालों का जवाब देते हैं तो then we are operating at micro level, we are dealing with micro economics. इसके अलावा एक और चीज हम पढ़ते हैं माइक्रो इकोनॉमिक्स में, वो है price determination of goods and services. तो देखिए माइक्रो इकोनॉमिक्स का माइक्रो इकोनॉमिक्स का जो जो स्कोप है वो है consumer theory of consumers behaviour, theory of consumers, थोड़ा मैं शॉर्ट में लिखता हूं, ठीक है, consumers behaviour, theory of producers behaviour और थ्योरी ऑफ, गाइस हमारा बोर्ड थोड़ा छोटा है तो इस वजह से अगर आप अपनी नोटबुक पे नोट करेंगे तो वो ज़्यादा बेहतरीन रहेगा, सीरियल वाइज या फिर सीरीज वाइज या जिस तरीके से मैं लिखा रहा हूँ तो बहुत बहुत फायदेमंद रहेगा आपके लिए। सो ये रहे, ये है हमारी ये माइक्रो इकोनॉमिक्स का स्कोप है। थ्योरी ऑफ प्राइसिंग में हम क्या पढ़ते हैं? थ्योरी ऑफ प्राइसिंग में हम ये पढ़ते हैं कि गुड्स एंड सर्विसेज के प्राइस जो है वो किस तरीके से डिटरमाइन होती है, और उसके अलावा फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन, ये रहे factors of production, land, capital, labour and entrepreneur. जब हम इकोनॉमी में हमने जिस भी तरह की प्रोडक्शन करनी है तो इन चार मीन्स ऑफ प्रोडक्शंस का इस्तेमाल होता है। अगर इनमें से एक भी एब्सेंट रहा तो means of production is totally impossible, समझ रहे हैं? तो ये ये रहे चार means of production, land, capital, labour और एंटरप्रेन्योर, ठीक है। <clears throat> तो मैं एक बात कर रहा था <clears throat> अभी, आ, मैं एक चीज़ बीच में बोलना भूल गया। जब मैं प्रोड्यूसर की बात कर रहा था तो उस वक्त मैंने बताया था कि प्रोड्यूसर प्रोड्यूसर ने कौन से मीन्स ऑफ प्रोडक्शन का इस्तेमाल या फिर कौन से मीन्स ऑफ प्रोडक्शन उसने एम्प्लॉय किए हुए हैं प्रोडक्शन के लिए, ठीक ठीक है। तो एक जहन एक, एक चीज़ याद रखिएगा, अगर एक प्रोड्यूसर ने अगर एक प्रोड्यूसर ने या एंटरप्रेन्योर ने या फिर इन्वेस्टर ने क्या किया हुआ है, अगर उसने अगर उसने ज़्यादा तरजीह किसको दी हुई है, अगर उसने ज़्यादातर लेबर अगर उसने ज़्यादातर लेबर अगर उसने ज़्यादातर लेबर इस्तेमाल किया हुआ या फिर लेबर एम्प्लॉय किया हुआ है, तो हम उसको कहते हैं labour intensive labour intensive technique technique, ठीक है। अगर एक प्रोड्यूसर ज्यादा से ज्यादा लेबर्स को एम्प्लॉय कर रहा है प्रोडक्शन के लिए, तो हम उस उस टेक्निक को कहेंगे लेबर इंटेंसिव टेक्निक या फिर लेबर इंटेंसिव प्रोडक्शन। या अब इसके बरक्स, इसके उल्ट में अगर एक प्रोड्यूसर ने क्या किया हुआ है, अगर एक प्रोड्यूसर ने ज्यादा ज्यादा तरजीह किसको दी है, कैपिटल को, तो हम उस तरीके की प्रोडक्शन को क्या कहते हैं, कैपिटल इंटेंसिव प्रोडक्शन। ये चीज मैं बीच में बोलना भूल गया था, ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है, labour intensive technique and capital intensive technique. मैं एक बार फिर से बता देता हूं, लेबर इंटेंसिव टेक्निक या लेबर इंटेंसिव प्रोडक्शन उस प्रोडक्शन को कहते हैं जहां पर ज्यादा से ज्यादा लेबर एम्प्लॉय होते हैं, ठीक है। और कैपिटल इंटेंसिव टेक्निक हम टेक्निक हम उस प्रोडक्शन को कहेंगे या फिर उस टेक्निक को कहते हैं जहां पर ज्यादा से ज्यादा क्या है, capital. Capital means machinery, simply capital means machinery इस्तेमाल हुई है, तो उसे कहते हैं हम कैपिटल इंटेंसिव टेक्निक। तो ये रहा थोड़ा सा माइक्रो इकोनॉमिक्स के बारे में, ठीक है। गाइस, माइक्रो इकोनॉमिक्स के बारे में एक फैक्ट बता देता हूं कि माइक्रो इकोनॉमिक्स का फादर माना जाता है जॉन, फादर ऑफ, एक मिनट मैं इसको थोड़ा रब कर दूं। भाई माइक्रो इकोनॉमिक्स के फादर जो हैं वो जॉन मेनार्ड कीन्स को कहा जाता है। जॉन मेनार्ड कीन्स एक अमेरिकन एक अमेरिकन इकोनॉमिस्ट थे, ठीक है। इन्होंने एक बुक लिखी है general theory of employment money and interest, एक इंपॉर्टेंट बुक है उनकी, जॉन मेनार्ड कीन्स की। इसके अलावा मैं पहले लेक्चर में एक दो बातें बोलना भूल गया था, सो इस इस वीडियो में हम उनको करते हैं कि फादर ऑफ इकोनॉमिक्स कौन है, फादर ऑफ जनरल इकोनॉमिक्स बोलेंगे हम, फादर ऑफ जनरल इकोनो।
एडम स्मिथ को कहा जाता है। ठीक है, तो गाइस एडम स्मिथ के दौर की या फिर एडम स्मिथ के एरा की जो इकोनॉमिक्स थी ना, उसमें काफी सारी शॉर्टकमिंग्स थी, बहुत सारी बहुत सारी लिमिटेशंस थी, जिन जिन लिमिटेशंस को आगे चल के बहुत सारे इकोनॉमिस्ट ने दूर किया और उनमें सबसे अहम रोल अदा किया था पॉल सैमुअल्सन ने। पॉल सैम्यूल पॉल सैमुअल्सन ने बहुत ही अहम रोल अदा किया था, जिसकी वजह से इन्हें फादर ऑफ मॉडर्न इकोनॉमिक्स भी कहा गया। ठीक है, इसके अलावा पॉल सैमुअल्सन पॉल सैमुअल्सन के बारे में एक और फैक्ट ये है कि वो अमेरिका के पहले इकोनॉमिस्ट थे जिनको इकोनॉमिक्स में नोबेल प्राइज मिला था और उन्हें नोबेल प्राइज 1970 में दिया गया था। ठीक है गाइस, तो ये था माइक्रो इकोनॉमिक्स के बारे में। अब हमारा रुख होगा मैक्रो इकोनॉमिक्स की तरफ। तो मैक्रो इकोनॉमिक्स भी <clears throat> ठीक माइक्रो इकोनॉमिक्स की तरह दो वर्ड से बना है, मैक्रो और इकोनॉमिक्स, लेकिन इनके मानों में फर्क है। मैक्रो इकोनॉमिक्स या फिर मैक्रो वर्ड जो है वो एक लैटिन वर्ड मैक्रोज से निकला है, जिसके मानी है लार्ज, विच मीन्स लार्ज। तो इसकी परिभाषा ऐसे रहेगी कि मैक्रो इकोनॉमिक्स इकोनॉमिक्स का वो फील्ड है या फिर इकोनॉमिक्स की वो ब्रांच है जिसमें हम उन इकोनॉमिक यूनिट्स के बारे में स्टडी करते हैं या फिर हम उन इकोनॉमिक वेरिएबल्स या, या यूनिट्स के बिहेवियर को स्टडी करते हैं जो पूरी की पूरी इकोनॉमी को इन्फ्लुएंस करते हैं, अफेक्ट करते हैं। यानी उन यूनिट्स में अगर कोई या फिर उन इकोनॉमिक यूनिट्स में या वेरिएबल्स में कोई ज़रा सी भी चेंज आ गई तो पूरी की पूरी इकोनॉमी मुतासिर हो जाएगी उस चीज़ से। हम एग्जाम्पल लेते हैं मनी सप्लाई की। ठीक है, एग्जाम्पल लेते हैं मनी सप्लाई के थ्रू मैं आपको समझाना चाहूंगा कि किस तरीके से किस तरीके से मैक्रो लेवल के इकोनॉमिक वेरिएबल्स या इकोनॉमिक यूनिट्स पूरी इकोनॉमी को अफेक्ट करते हैं, इन्फ्लुएंस करते हैं। अब क्या है, जब हम मनी सप्लाई बढ़ा देते हैं, जब हम इकोनॉमी में जब हम इकोनॉमी में मनी सप्लाई बढ़ा देते हैं तो मनी सप्लाई बढ़ाने की वजह से क्या हो जाता है, हमारा इंटरेस्ट रेट क्या हो जाता है, फॉल करता है। मैं मैं शॉर्ट में लिखते हूं, इंटरेस्ट रेट क्या हो जाता है, फॉल करता है। जब हम मनी सप्लाई को बढ़ाते हैं इंटरेस्ट रेट फॉल करता है। इंटरेस्ट रेट के फॉल होने की वजह से क्या हो जाता है, इंटरेस्ट रेट फॉल हो गया तो तो इन्वेस्टमेंट बढ़ती है। इन्वेस्टमेंट इसलिए बढ़ती है क्योंकि एंटरप्रेन्योर्स या फिर इन्वेस्टर्स या फिर बिजनेसमैन जो हैं उनको कम दाम पर पैसा मिलता है इन्वेस्ट करने के लिए, और उस कम दाम से या फिर उस उस इन्वेस्टमेंट से वो ज़्यादा से ज़्यादा मुनाफा कमा सकते हैं। तो जब जब ज़्यादा से ज़्यादा इन्वेस्टमेंट होगी तो ज़्यादा से ज़्यादा इनकम सॉरी एम्प्लॉयमेंट होगी, ज़्यादा से ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट होगी तो ज़्यादा से ज़्यादा इनकम होगी, ज़्यादा से ज़्यादा इनकम होगी तो इसका मतलब क्या है, लोग ज्यादा से ज्यादा डिमांड करेंगे, यानी एग्रीगेट डिमांड बढ़ेगी। एग्रीगेट डिमांड बढ़ेगी तो एग्रीगेट सप्लाई बढ़ेगी, एग्रीगेट सप्लाई बढ़ेगी, प्रोडक्शन बढ़ेगी, इंप्लॉयमेंट बढ़ेगी। तो इसकी वजह से क्या आ जाएगा, इकोनॉमी में इकोनॉमिक एक्टिविटीज क्या आ जाएगी, बूम पे आ जाएंगी। ठीक है, तो इस तरीके से, इस तरीके से मैक्रो लेवल के इकोनॉमिक यूनिट्स पूरी इकोनॉमी को इन्फ्लुएंस कर देते हैं। तो ये था माइक्रो इकोनॉमिक्स और मैक्रो इकोनॉमिक्स के थोड़ा सा <clears throat> इंट्रोडक्शन। अब हम इनके बीच में एक मेन, एक मेन डिफरेंस है, माइक्रो इकोनॉमिक्स और मैक्रो इकोनॉमिक्स के बीच में डिफरेंस पूछा जाता है, लेकिन आपका सब्जेक्ट, आपका एग्जाम जो है वो सब्जेक्टिव तो है नहीं, सो डिफरेंस आपका पूछेंगे नहीं, लेकिन मैं एक मेन चीज ऑब्जेक्टिव आ सकता है, मैं एक मेन चीज या फिर मेन डिफरेंस बता, बताता हूं आपको इन दोनों के बीच में। जब हम माइक्रो इकोनॉमिक्स पढ़ते हैं या फिर जब, जब, जब इकोनॉमिस्ट माइक्रो लेवल की सोचते हैं तो उनकी सोच बस इस, इस पॉइंट पर अटकी रहती है कि किस तरीके से इंडिविजुअल, इंडिविजुअल गेन्स को मैक्सिमाइज कर दिया जाए, किस तरीके से इंडिविजुअल गेन्स को मैक्सिमाइज कर दिया जाए। यानी जब वो फॉर एग्जांपल जब वो कंज्यूमर बिहेवियर को स्टडी करेंगे या फिर कंज्यूमर, या, या फिर कंज्यूमर के रिलेटेड स्टडी करेंगे तो वो इस तो, तो उन तो वो ये स्टडी करेंगे कि वो ये वो ये ढूंढने की कोशिश करेंगे या फिर ऐसे रास्ते तलाश करने की कोशिश करेंगे कि जिन रास्तों के तहत हम इंडिविजुअल का, इंडिविजुअल का सेटिस्फेक्शन लेवल जो है वो कम से कम इनकम में ज़्यादा से ज़्यादा सेटिस्फेक्शन लेवल हासिल कर सके। इस तरीके की स्टडी करते हैं हम। और जब हम प्रोड्यूसर की बात करें तो प्रोड्यूसर जब तो इकोनॉमिस्ट क्या स्टडी करना चाहेंगे, इकोनॉमिस्ट ये फाइंड करना चाहेंगे कि के इकॉन के एक प्रोड्यूसर किस तरीके से फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन को एम्प्लॉय करेगा तो उसका कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन कम से कम रहे या फिर उसका जो प्रॉफिट है वो, वो ज़्यादा से ज़्यादा रहे। तो इस तरीके से हम करते हैं। लेकिन जब हम लेकिन जब हम माइक्रो से मैक्रो की तरफ रुजू करते हैं, मैक्रो की तरफ रुख करते हैं, तो हमारा फोकस भी शिफ्ट हो जाता है। तो हमारा फोकस क्या है, इंडिविजुअल गेन से सोशल वेलफेयर की तरफ बढ़ जाता है। यानी कि सिंपल सी बात है, माइक्रो इकोनॉ-, माइक्रो इकोनॉमिक्स में इकोनॉमिस्ट, इकोनॉमिस्ट, इकोनॉमिस्ट का जो मोटिव है वो क्या रहता है, इंडिविजुअल गेन को मैक्सिमा, मैक्सिमाइज करना। और मैक्रो इकोनॉमिक्स में इकोनॉमिस्ट का जो मोटिव है वो क्या रहता है, सोशल वेलफेयर को मैक्सिमाइज करने का। तो ये था इकोनॉमिक, ये था माइक्रो इकोनॉमिक्स और मैक्रो इकोनॉमिक्स के बारे में इंट्रोडक्शन। अब मैं एक अहम चीज बताने जा रहा हूं इकोनॉमिक्स, ये सॉरी माइक्रो और मैक्रो इकोनॉमिक्स के भी, के, के बारे में। हो सकता है इनमें से एक ऑब्जेक्टिव आए। तो गाइज ये जो टर्म माइक्रो एंड मैक्रो है, इनको इकोनॉमिक्स में सबसे पहले इस्तेमाल किया था रॉबर्ट फ्रिस्च ने। ओस्लो यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर थे ये, और इन्होंने इन, और इन्होंने इन टर्म्स का इस्तेमाल सबसे पहले 1933 में किया था। याद रखिए guys, Robert Frost of Oslo University objective पूछ सकता है कि हु यूज्ड या who, who coined the terms micro and macro.
So thanks for watching the video and do like and share and subscribe the channel.